नमस्कार किसान मित्रों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपको बीज उपचार यानी कि सीड ट्रीटमेंट के बारे में जानकारी देंगे। किसी भी पाक के अंदर प्रॉपर सीड ट्रीटमेंट बहुत ज़रूरी है। चलिए हम देखते हैं सीड ट्रीटमेंट कैसे करना है। पहले हम बीज वाले पाक के बारे में बात करेंगे, यानी डांगर, लौकी, कद्दू। उसका सीड ट्रीटमेंट करना है तो आपको उसे गुनगुने पानी में एक दिन के पहले भिगो के रखना है। उसमें वन बुद्धि वेटेबल पाउडर प्रोजी कंपनी का प्रोडक्ट है, वह लेके ट्रीटमेंट करें। या फिर आप अपने नज़दीकी दवाई की दुकान वाले को पूछ के जो भी अवेलेबल प्रोडक्ट हो जिससे जर्मिनेशन अच्छे से हो उसका उपयोग करें। उस पाउडर को इस तरह से इस्तेमाल करें जिससे कि बीज के ऊपर उसका कोटिंग हो। अच्छे से कोटिंग हो जाने के बाद ही आप उस सीड्स को खेत में बोएं। अब हम बात करेंगे गन्ने की। गन्ने के अंदर फंगिसाइड या इंसेक्टिसाइड ऐसी प्रोडक्ट लेके आप उसे सीड ट्रीटमेंट दे सकते हैं। अब हम आपको बताएंगे कि सीड ट्रीटमेंट करना ज़रूरी क्यों है। सीड ट्रीटमेंट ना करने से 70% तक ही सीड जर्मिनेशन होता है और हमें 30% तक का लॉस हो सकता है। और सीड ट्रीटमेंट करने से 90% तक जर्मिनेशन हो जाता है। प्रॉपर सीड ट्रीटमेंट ना करने से 30% बीज का लॉस होगा, उसके साथ आपको दूसरे लॉसेस भी होंगे, जैसे कि लेबर कॉस्ट बढ़ जाएगा, क्योंकि पहली बार में आप जहां से ठीक नहीं उगा होगा वहां आपको फिर से बीज को बोना पड़ेगा और लेबर का खर्चा बढ़ जाएगा। और पहली बार बोया गया पाक और दूसरी बार बोया गया पाक एक समान कभी भी नहीं होगा, इसलिए आपको प्रॉपर सीड ट्रीटमेंट करना बहुत ज़रूरी है। ऐसी ही खेती से जुड़ी माहिती के लिए आप हमें हमारे ABCvesma के यूट्यूब चैनल पे सब्सक्राइब करें और ABCvesma के फेसबुक पेज को लाइक करें। धन्यवाद।